अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको आज़माइशों से, बीमारियों से बचाए। और ये नाश्ते का वक्त था। ये देखिए मैं आटा कला कर रख ली थी रोटी के लिए, फजर में ही कला दिली थी। और रात में मैंने कट था फ्रिज में तो काट कर उसमें अंडे बॉईल कर कर डाली थी, उसी के साथ चावल चढ़ा ली थी, तो यही खाए थे हम सब डिनर में। और ये मैं बना रही थी नाश्ते को। अब लगभग तकरीबन 7 बज रहे थे, तो मैं ये ग्रीन खारस बना रही थी जो मेरे हस्बैंड और ईज़ान का दोनों का भी फेवरेट है। तो ये देखें मैंने तेल डाल ली थी और ये मैंने मसाला पीसने रखी हूँ खारस के लिए। ग्रीन खारस था, इसमें मैंने प्याज, कोथमीर और खोपरा, हरी मिर्च, इतने चीज़ें, लौंग, चकला, इलायची, इतना सब डालकर पीस डाली थी। और इसमें पहले बताई हूँ तो रेसिपी मैंने आपसे कही डाली थी, पीसते वक्त नहीं दिखाई थी, पहले बहुत बार दिखाई हूँ। और ये तेल गर्म होने के बाद हमारा सारा पेस्ट इसमें जाएगा, ये देखिए इस तरह से। तो ये अच्छी तरह से हिलाकर पकने देना है जब तक तेल नहीं छोड़ देता। अच्छा मिक्स होकर पककर तो कलर चेंज हो जाएगा इसका, ग्रीन कलर हो नहीं जाए तो जब तक ढककर छोड़ेंगे तो ये पकता रहेगा। तो ये मेरे इज़हान को भी बहुत पसंद है, हस्बैंड जी को भी बहुत पसंद है। तो चले ये पकता रहेगा। ये मैं अंडे काटने की कोशिश कर रही थी फ्रिज में, एक हाथ में 4 अंडे काटने की कोशिश, एक हाथ में मोबाइल शूट कर रही हूँ ना, तो इसलिए एक हाथ में काटने की कोशिश कर रही थी कहीं फूट ना जाए, लेकिन अल्लाह का करम है कि मेरे हाथ से नहीं छूटे, 4 महीने निकाल डाले थे। तो ये हमारा हो गया था भूनकर मसाला। तो ये देखें खारस भुन गया था, मसाला पूरा सूख गया था, कच्ची स्मेल ख़त्म हो गई थी। अब डाल लेंगे हम इसमें अपने अंडे। अंडे डालकर तो हिलाएंगे फास्ट आंच में 2 मिनट के लिए, तो बस डन हो जाएगा। मैंने रेसिपी आपसे बता दी ली थी खारस के लिए। खोपरा, प्याज, कोथमीर थोड़ी ढेर सारी, एक मुट्ठी के करीब, हरी मिर्च टेस्ट के हिसाब से, तो लौंग, चकला, इलायची इतना पीस ली डाली थी, थोड़ा मोटा दरदरा सा पीस ली थी, बारीक फाइन नहीं पीसी थी। तो इसमें अपने अंडे टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। और ये मैं डाल रही हूँ 3 लोगों के लिए, हस्बैंड जी और बच्चों के लिए। चलें इसे हिलाकर दम पर छोड़ देंगे। बस अब बना लूँगी पराठे। अपने हस्बैंड जी को जाना था आज जल्दी थोड़ा, तो उसलिए उठ गई थी। 8 दिन से ना वो 9-10 बजे से ज़्यादा जा रहे थे और इसलिए आज जल्दी जाना था, तो मैंने आज जल्दी उठ ली थी। आज ऐसा हो रहा था ना, मौसम ऐसा है कि अब सो जाओ थोड़ी देर, मतलब थोड़ी देर कह रही थी। सुबह नींद आंख नहीं होशियार हो रही थी। मैं सुबह ही जैसे उठ जाती हूँ, फजर में आदत है उठने की, तो आंख खुलती है उठ जाती हूँ। बाद में और सोती हूँ ना, तो उठते वक्त इतना आंख में भी दर्द है मेरे, 3 दिन से आंख में भी दर्द है। तो माशाल्लाह से अब कम हुआ है। आंखी में शायद कांजनी हो गई थी, पता नहीं ड्रॉप्स डालने पर कम हो गया था, अल्लाह का करम है। तो हाँ, सुबह सुबह नींद हुशार नहीं होती, मौसम ना इतना अच्छा हुआ है ना, तो मौसम अच्छा है लेकिन बारिश थोड़ी कम पड़ रही है, इतनी पड़ नहीं रही है, सिर्फ मोड़म जैसे ही चल रहा था। तो खैर चले अपने हस्बैंड के लिए पराठे बना लूँगी। बच्चे अभी भी सो रहे थे, अब हो गए थे 7:30, तो वो आ गए थे नाश्ते के लिए। ये देखिए मेरा कागज़ रेडी हो गया था, अब इनके लिए डाल कर दे दूँगी तो वो खा लेंगे। तो मुझे जाना था मार्केट क्योंकि तरकारी वेजिटेबल ख़त्म हो गई थी, मेरी तो डाइट शुरू हो गई थी, तो मुझे वेजिटेबल लेना था, मतलब कंपलसरी डाइट में वेजिटेबल खाना ही है, इसलिए अब मैं मार्केट जाऊंगी, हस्बैंड जी को छोड़कर ऐसे ही मार्केट चल जाऊंगी, स्कूल को बच्चों को छोड़कर जाऊंगी ना, तो अम्मी के हम कल नहीं गई थी तो आज वक्त हो जाएगा, इसलिए आज थोड़ा जल्दी जाना है। तो चलें हस्बैंड जी को Nashta देकर चलेंगे। और ये मैं आई थी 8:45 बज गए थे, हस्बैंड जी को 8, 8:15 के करीब छोड़ी थी, मार्केट चल गई थी, मार्केट से ऐसे ही आई हूँ।
रखो।
ये देखिए हिजान की मस्ती, क्योंकि मैं फनस लेकर आई थी ना, तो बच्चों को खाना था इसलिए लेकर आ गई थी।
क्या डांस नूर
ये देखिए टमाटर इतने महंगे महंगे हो गए हैं, फिर भी कम, एक लगभग हिसाब कम ही है। मैंने छोटे टमाटर बड़े टमाटर दोनों भी लेकर आई थी, 5 किलो ली थी। छोटे वाले टमाटर 2.5 किलो और बड़े वाले टमाटर 2.5 किलो। कंकड़ी, नारियल, वेजिटेबल मिक्स दिखाती हूँ मैं आपको। पहले मैंने नाश्ते के मतलब बच्चों का लंच पैक कर डालूँगी क्योंकि वक्त हो गया तो मार्केट चल गई थी ना, तो हस्बैंड जी को छोड़कर बच्चों का वक्त हो गया था तो मैंने कर डाली थी। अब ये सारे जोड़ लूँगी। देखिए मैंने मिक्स वेजिटेबल ले ली थी क्योंकि 1 किलो आधा किलो 1-1 किलो लेती हूँ ना तो मेरी वेजिटेबल ख़राब हो जाती है। अभी भी पिछले वीक 1 किलो मैं बिनिस लाई थी, फ्रिज में पता नहीं फ्रिज ज़्यादा हो गया था, मतलब गोश्त की वजह से मैंने फ्रिज कभी ज़्यादा रख डाली थी बकरीद में, तो पूरा फ्रीज़ हो गया था, सारी वेजिटेबल ख़राब हो गई थी पानी लगकर। तो इसलिए मैं सारी मिक्स 2 किलो लेकर आ गई थी, ख़त्म हो जाएगी तो ऐसे और दोबारा से ला लूँगी। तो ये मिक्स वेजिटेबल 2 किलो लाई थी, कोथमीर कट, नारियल, टमाटू सब डाल लेंगे इसी में ही। टमाटू ना 50 रुपये किलो है मोटे वाले, और बारीक छोटे वाले थे तो 40 रुपये किलो हैं, तो मैं ये दोनों भी लेकर आ गई थी। तो चले अपने फ्रिज में मैं रख डालूँगी, मतलब बॉक्स मैंने धोकर सूखने के लिए रख डाली थी, सूख गया। अब ये फ्रिज में रखकर बच्चों को स्कूल छोड़कर अम्मी के घर पर चलते हैं।
क्या?
चले सो अब बज गए 4:30। बच्चों को अम्मी के घर से आते आते बच्चों को बुलाकर लाई थी स्कूल से, तो बच्चे आ गए थे, रेडी हो रहे ट्यूशन को जाने के लिए। और ये मैं बना रही थी वेजिटेबल सालना, मतलब खीमा वाला बनाऊंगी। तो मैंने सारे वेजिटेबल को कट कर डाले थे। और ये मैं मूली लाई थी खाने के लिए अपने लिए, इसके साथ खोपरा मिलाकर खाओ ना तो तेज़ नहीं लगता, इसलिए लाई थी कि अब तो डेट शुरू हो गई थी, वेजिटेबल तो चाहिए ही चाहिए था, तो इसलिए थोड़ा मैं वेजिटेबल के तरफ सालन बनाऊंगी इसके बाद जब भी बनाऊंगी, नहीं तो गोश्त बीफ वगैरह सब चलता रहता था ज़्यादातर, अब भी चलेगा लेकिन साथ में तरकारी ज़्यादा चलेगी। तो खैर मैं ये देखें मसाला मैंने पीस डाली थी, खोपरा, टमाटू, मतलब प्याज, कोथमीर सब डालकर पीस ली थी। अब इसमें डाल लूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। ये टमाटर में पीसी नहीं, बस अब इसे बघार कर बाद में पीसूँगी। अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया, गरम मसाला, वही सारे जो रोस्ट वाले मसाले होते हैं वो सब डालूँगी। तो मैंने वेजिटेबल में सारी तरकारी ली थी। मैंने ली थी आलू, नौकल, इलायची बैगन, बीन्स, गाजर और क्या इतना ही 5 गाजर, मतलब शिमला मिर्च। शिमला मिर्च की खुशबू मुझे इतनी अच्छी लगती है ना, तो मेरे हस्बैंड जी को पसंद नहीं आती, चिड़चिड़पन करते हैं उससे। तो खैर एक मैंने डाल डाली थी क्या खुशबू के लिए, मुझे खाने के लिए। उनसे पहले डेट है तो वक्त से पहले खाना पड़ेगा ना, तो मगरिब के बाद खा लेती हूँ, अपना डिनर ख़त्म होना है, डेट जब चलती रहती है तो काट कर खा लूँगी मैं अपने लिए, तो उन्हें कुछ पता नहीं चलेगा। तो खैर ये देखिए मैंने मसाला तेल डालकर मसाला भून डाली थी। मेरे पास इस सालन को ना ज़्यादातर मेथी की भाजी अच्छी लगती है मुझे ख़ासकर, तो मेरे पास नहीं थी, सुई की भाजी थी अवेलेबल, तो मैंने वही डाल डाली थी। कल लाना भूल गई थी, नहीं भूली नहीं थी, कट्टा ज़्यादा रेट था इसलिए नहीं लेकर आई थी। सुई की भाजी घर में फ्रिज में थी इसलिए मैं नहीं लेकर आई थी। तो ये हमारा मसाला देखिए भुन गया था। अब इसमें डाल लेंगे अपने सारे वेजिटेबल जितने भी हैं, इसमें से आधे मैं ही खाऊंगी वेजिटेबल ज़्यादातर, तो आधे सब मिलकर खाएंगे आज कल सभी, मतलब कल मतलब नाश्ते में यही खाएंगे, इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा बना रही थी। तो ये देखें सारे वेजिटेबल डाल लेंगे हमारे, और इसमें नमक डालकर भून देंगे। मसाला भूनने के बाद अपना जो मसाला मैंने टमाटर रखी हूँ वो सारे पीस लूँगी, पीस कर सारे इसी में डाल लूँगी। टमाटर प्यूरी सालन बना लेंगे। ये थोड़ा सा मसाला लगकर मतलब सूखने के बाद अपना जो खोपरा बाकी बचा हुआ है वो डालूंगी। टमाटर प्यूरी डालकर सालना टेस्ट के हिसाब से गाढ़ा पतला बना सकते हो। तो मैंने इतना डाल डाली थी। अब हम डाल लेंगे टमाटर जो मैंने पीसना है अभी, जब तक ये पकता रहेगा। ये देखें प्यूरी बनाकर डालेंगे, डालकर सीटी लगा लेंगे तो सालना हो जाएगा डन, ख़त्म कहानी मतलब सालन की। तो ये हो गया था, आप सालन डालेंगे। बस इतना ही था आज के व्लॉग में। मैंने नाश्ते से लेकर डिनर तक का दो रेसिपी मैंने आपसे शेयर कर डाली थी, नॉर्मल कुकिंग वाली। तो खैर चलें, आज के व्लॉग में इतना ही था। सीटी मैंने लगा दी थी, 4 सीटी को डन हो जाएगा। मिलती हूँ कल नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।